अस्सलाम वालेकुम, welcome to Azzan Arts. आज हमारा लेक्चर थ्री है जिसमें हम सीख रहे हैं how to use cut markers. इससे पहले लेक्चर टू में हमने सीखा था कि कट मार्कर को हमने पकड़ना कैसे है और कहाँ लिखते वक्त निब की जो मोटी साइड है वो ऊपर रखनी है और कब पतली साइड ऊपर रखनी है। तो आज के लेक्चर में मैं अल्फ़ाबेट्स लिख कर बताऊंगा, स्मॉल अल्फ़ाबेट्स लिखेंगे आज हम। तो अगर आपने इससे पहले लेक्चर वन और लेक्चर टू नहीं देखा तो उन वीडियोस को लाजमी जाकर देखें और टॉप राइट कॉर्नर पे आपको लेक्चर वन की वीडियो सजेशन में शो हो रही होगी। तो चलें स्टार्ट करते हैं। आज हम स्मॉल अल्फ़ाबेट्स लिखने जा रहे हैं ए से लेकर जेड तक, और नेक्स्ट लेक्चर में उनको हम ज्वाइन करना भी सीखेंगे। तो वीडियो को काइंडली एंड तक देखिएगा क्योंकि एंड में मैं कुछ की पॉइंट्स बताने वाला हूँ जिससे आप अपनी हेडिंग्स को और इन्हेंस कर सकते हैं। सो let's start. सबसे पहले ए लिखेंगे और ट्रिक वही यूज़ करनी है। और एक चीज़ ये कि अगर आप सी लिखना सीख जाते हैं तो काफ़ी सारे अल्फ़ाबेट्स आपको बनाने आ जाएंगे। तो ये ए में भी पहले सी ही लिखा है, इसके बाद अब हम बी लिखेंगे और वही ट्रिक लगा रहे हैं कि नीचे जाते हुए मार्कर की निब मोटी यूज़ कर रहे हैं और बाकी टाइम निब पतली ही रख रहे हैं। इसी तरह हमने सी लिख लिया। और ये मेन चीज़ है कि मार्कर को अपने इस तरह से घुमाना सीखना है, ठीक है। अब डी लिखेंगे। डी लिखने के लिए भी सबसे पहले सी ही लिखना है हमने और देन उसके बाद इस तरह डी। उसी तरह ई लिखेंगे। अब हम ई के लिए इस तरह निब पतली और नीचे जाते हुए वही सी वाला रूल, ठीक है। इसी तरह अब हम एफ लिख लेंगे, ठीक है। जो मेन ट्रिक मैंने आपको लेक्चर वन में आई थिंक बताई थी, तो बस वही ट्रिक आपको जहन में रखना है और उसी ट्रिक को याद रख के देन आपने सारे वर्ड्स बनाने हैं, ठीक है। ये एच आ गया, काफ़ी सिंपल हो जाएगा अगर आप वो ट्रिक सीख जाते हैं और कट मार्कर को पतली निब और मोटी निब दोनों यूज़ करने का कॉम्बिनेशन जो है वो अगर आप सीख जाते हैं तो काफ़ी इजी हो जाएगा सारे वर्ड्स ही लिखना। तो ये सबसे मेन पॉइंट है जो आपको जहन में रखना है कट मार्कर यूज़ करते हुए। तो यहाँ एम लिख रहा हूँ मैं, और एम और एन काफ़ी जो है अच्छा लगता है कट मार्कर से लिखा हुआ, देख सकते हैं आप एम और एन भी सेम उसी तरीके से। और ओ फ़िलहाल हम सिंपली बताएंगे। इनमें स्टाइल्स भी होते हैं काफ़ी, जैसे आप ऊपर देख सकते हैं हेडिंग में ए का स्टाइल हो गया या एच का, तो वो भी मैं नेक्स्ट वीडियोस में आपको बताऊंगा। तो यहाँ हमने पी बना लिया और अब क्यू बना लिया, ठीक है। और आप हाथ मेरा देख सकते हैं किस तरह से मैं घुमा रहा हूँ, लास्ट लेक्चर मैंने सिखाया था और वही रूल लगा के मैं सारे अल्फ़ाबेट्स बना रहा हूँ। और आपको मैं रिकमेंड करूँगा कि आप भी साथ साथ सारे अल्फ़ाबेट्स बनाएं और बार बार इनकी प्रैक्टिस करें। उससे ये कि आपकी प्रैक्टिस होगी अल्फ़ाबेट्स बनाने की, क्योंकि ज्वाइन करना इनको इतना मुश्किल काम नहीं है, वो इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में आप सीख जाएंगे। बट मेन जो चीज़ है वो कट मार्कर का ये है कि आपको मोटी निब और पतली निब का कॉम्बिनेशन सीखना है असल में। तो आज की वीडियो का मकसद सिर्फ आपको एक दफ़ा अल्फ़ाबेट्स लिख के दिखाना था ताकि आप देख लें कि किस तरह से लिखा है और इसकी ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करें। तो यहाँ हमारे अल्फ़ाबेट्स कंप्लीट हो गए, ठीक है।
अच्छा, एक मेन की पॉइंट आपने ये जहन में रखना है अल्फ़ाबेट्स लिखते वक्त कि आप कुछ भी लिखें ना तो आपको उसको बिल्कुल स्ट्रेट नहीं लिखना, उसको थोड़ा सा राइट साइड पे टिल्ट करके लिखना है, ठीक है। जैसे ये स्ट्रेट है, थोड़ा सा इस तरह से टिल्ट करके लिखना है अगर आप हेडिंग्स लिख रहे हैं तो, ठीक है। तो ये आज का लेसन नंबर थ्री था और नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह हम इसको ज्वाइन करना सीखेंगे कि कोई भी वर्ड ज्वाइन में किस तरह लिखना है। और नेक्स्ट वीडियो के बाद इंशाल्लाह आप कैपेबल हो जाएंगे कि आप हेडिंग्स लिख सकें और Cut Markers को यूज़ कर सकें। उसके बाद इंशाल्लाह हम कैपिटल लेटर्स की तरफ जाएंगे और उनकी स्टाइलिंग भी सीखेंगे। सो आज के लिए इतना ही, तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में। अल्लाह हाफिज़।